एक गाउं में एक मूर्तिकार रहा करता था वो काफी खुपसूरत मूर्तियां बनाया करता था और इस काम से वो अच्छा कमा लेता था उसे एक बेटा हुआ उस बच्चे ने बच्पन से ही मूर्तियां बनानी शुरू कर दी बेटा भी बहुत अच्छी मूर्तियां बनाया करता था और बाप अपने बेटी की काम्याबी पर खुश होता था लेकिन हर बार बेटे की मूर्तियों में कोई नो कोई कमी निकाल दिया करता था वो गहता था, बहुत अच्छा किया है, लेकिन अगली बार इस कमी को दूर करने की कोशिश करना बेटा भी कोई शिकायत नहीं करता था, वो अपने बाप की सलहा पर अमल करते हुए अपनी मूर्थियों को और बहतर करता रहा इस लगातार सुधार की वज़ा से, बेटे की मूर्थियां बाप से भी अच्छी बनने लगी और ऐसा टाइम भी आ गया कि लोग बेटे की मूर्थियों को बहुत पैसा दे कर खरीदने लगे जबकि बाप की मूर्थियां उसकी पहली वाली कीमत पर ही बिकती रही बाप अब भी बेटे की मूर्थियों में कमिया निकाल ही देता था लेकिन बेटे को अब ये अच्छा नहीं लगता था और वो बिना मन के उन कमियों का एकसेप्ट करता था लेकिन फिर भी अपनी मूर्थियों में सुधार कर ही देता था एक टाइम ऐसा भी आया कि जब बेटे के सब्र ने जवाब दे दिया बाप जब कमिया निकाल रहा था तो बेटा बोला आप तो ऐसे कहते हैं कि आप जिसे बहुत बड़े मूर्तिकार हैं अगर आपको इतनी ही समझ होती तो आपकी मूर्तियां कम कीमत में नहीं बिखती मुझे नहीं लगता कि आपकी सल्हा लेने की मुझे जरूरत है मेरी मूर्तियां परफेक्ट है बाप ने बेटे की ये बात सुनी तो उसने बेटे को सलहा देना और उसकी मूर्तियों में कमिया निकालना बंद कर दिया कुछ महीने तो वो लड़का खुश रहा लेकिन फिर उसने नोटिस किया कि लोग अब उसकी मूर्तियों की उतनी तारिफ नहीं करते जितनी पहले किया करते थे और उसकी मूर्तियों के दाम बढ़ना भी बंद हो गए शुरू में तो बेटे को कुछ समझ नहीं आया लेकिन फिर वो अपने बाप के पास गया और उसे इस समस्या के बारे में बताया बाप ने बेटे को बहुत शांती से सुना जैसे कि उसे पहले से पता था कि एक दिन ऐसा भी आएगा बेटे ने भी इस बात को नोटिस किया और उसने पूछा क्या आप जानते थे कि ऐसा होने वाला है बाप ने कहा हाँ क्यूंकि आज से कई साल पहले में बिस आला़ाश से टकराया था बेटे ने सवाल किया, तो फिर आपने मुझे समझाया क्यों नहीं? बाप ने जवाब दिया, क्योंकि तुम समझना नहीं चाहते थे मैं जानता हूँ कि तुम्हारे जितनी अच्छी मूर्थियां मैं नहीं बनाता ये भी हो सकता है कि मूर्थियों के बारे में मेरी सल्हा गलत हो और ऐसा भी नहीं है कि मेरी सल्हा की वज़ा से कभी तुम्हारी मूर्थी बहतर बनी हो लेकिन जब मैं तुम्हारी मूर्थियों में कमिया दिखाता था तब तुम अपनी बनाई मूर्तियों से सैटिस्फाई नहीं होते थे तुम खुद को बहतर करने की कोशिश करते थे और वही बहतर होने की कोशिश तुम्हारी काम्यावी का कारण था लेकिन जिस दिन तुम अपने काम से सैटिस्फाई हो गए और तुमने ये भी मान लिया कि अब इसमें और बहतर होने की गुझाईश ही नहीं है तुम्हारी ग्रोथ पी रुप गई और लोग हमेशा तुमसे बहतर की उम्मीद करते हैं और यही कारण है कि अब तुम्हारी मूर्थियों के लिए तुम्हारी तारीफ नहीं होती नहीं उनके लिए तुम्हें ज्यादा पैसे मिलते हैं बेटा थोड़ी देर चुप रहा फिर उसने सवाल किया तो अब मुझे क्या करना चाहिए बाप ने एक लाइन में जवाब दिया अनसैटिसफाइ होना सीख लो मान लो कि तुम्हें हमेशा बहतर होने की गुझाईश बाकी है यही एक बात तुम्हें हमेशा आगे बहतर होने के लिए इंस्पायर करते रहेगी तुम्हें हमेशा बहतर बनाते रहेगी झाल